रपी एफ ने पकड़ा 20 लाग रुपे से अधिक का सोना जी आरपी के किया हवाले साउथ रेलवे स्टेशन से सूचना पर की कारेवाई खाबर कटनी से है जहां सूचना पर आरपीफ ने साउथ रेलवे स्टेशन में बड़ी कारेवाई की दोव्यक्तियों के पास से 20 लाग से अधिक कसोना जब्त किया आरपीफ ने सोना जब्त करते हुए कारेवाई के लिए प्रकरण जी आरपी को सोपा है जिस पर पोलिस ने मामले को जांच मिलिया जी आरपी थाना प्रभारी राकेश पटेल ने बताया कि सैफुधिन मलिक 57 वर्ष निवासी माधफ पूर जांगिर जिला दूगली पश्चिम बंगाल साउथ रेलवे स्टेशन के पास सूचना पर पकड़ा गया वहीं थैले की जाच की गई तो 11,245 रुपे कीमती सोने के कंगल मिले आरोपी के खिलाफ धारा 102 CRPC के तहत कारेवाई की गई कर रहा है ऐसा जरीय मुखिर उनको सूचना प्राफ थी जो स्टाफ के साथ जा कर देखा तो मुसापर घानों में आर्पी बाले जो है दो गेक्तियों के साथ खड़े थे पुलिस को आते देखा तो वो लोग फिर अपने इंतियार में थे तब अपने पूछता है जो किया और पटेल सामने तब उनने बताया अपने नाम बताया एक ने सयुद्दीन करकर नाम बताया सई पूछतार पर बताया कि वह तुम है जोहल्री का बिजनिस करते हैं और वहां से जो है 18 केरेट की जोलरी बनवा के यहां पर लाक के कंगनों में और कुछ साधे ऐसा लाके और यहां के सराफा बजार में वो सब लाई करते हैं उनसे दस्तावेज के संबंद में पूच नाच की गई तो उनके पास कोई दस्तावेज ऐसे उसके पक्के बिल वगएरे नहीं पाए गए समान चेक करने की बात की तो उन्होंने का भाई इसके सत में हम चेक नहीं कराना चाहेते क्या कि हमारा बड़ा मामला है हम सो नहीं करना चाहते हैं तब उनको फिर यहां पर थाने लाया गया और समक्ष गवाहान और कुछ सराफा बाजार के भी व्यापारी यहां पर आ चुके थे जिनके सामने फिर उन्हें अपने बैक से जोली निकाल करें चेक कराया जो उसमें 552 ग्राम शौना की बने जेवर उसमें मिले कुछ इसमें कं 82 नक से अधिक लाख के ऊपर जो है सोने सोना चड़ा हुआ इस तरह के कंगन जो उनके पास थे कुल कीमत इनकी जो है 19,24,000 रोपे करीब इसी कि अपने आसपास की हर छोटी बड़ी खबर तेखने के लिए हमारे चेनल पुलिस बीरोक्रेट्स न्यूस को बेल आइकान दबा कर सब्सक्राइब करें जिससे आपको हर खबर समय से मिलती रहे अधिक जानकारी लिए हमसे संपर्क करें हमारे कॉंटेक नंबर है 9039011886 एवं 9770229999